To my YouTube channel. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नए केक के डिज़ाइन के साथ और आज वाला जो केक है हमें बहुत दिनों के बाद Bento केक मिला है और बहुत ही प्यारा क्यूट सा केक है कोकोमेलन थीम के ऊपर। बहुत सिंपल डेकोरेशन है, जितने भी नए होम बेकर्स हैं आराम से ये केक डिज़ाइन बना सकते हो आप। और इसके साथ सारी चीज़ें मैं भी शेयर करूँगी आगे वीडियो में। और ये जो Bento केक है ना, इसे मुझे दो केक्स के Order आए थे अलग अलग डिज़ाइन थे, सेम क्लाइंट को चाहिए था सेम टाइमिंग पे और सेल्फ पिकअप केक था। एक उन्हें रसमलाई, दोनों ही रसमलाई थीम पे ही चाहिए थे केक। तो बिल्कुल रसमलाई थीम पे ही हम बनाएंगे, ब्रेड नाइफ़ के साथ जैसे कटिंग करते वैसे ही करेंगे। और केक से रिलेटेड जो भी मेजरमेंट है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके चेकआउट करिएगा। और ऐसे Bento केक्स मैं हमेशा फोर inch के केक टिन पे ही बनाती हूँ। केक डिज़ाइंस को फाइव inch के केक टिन पे भी बना सकते हो, सिक्स inch के केक टिन पे भी बना सकते हो। तो केक जो है ना आपका, अगर फाइव inch या सिक्स inch पे बनाओगे तो केक आपका टॉल हाइटेड में बनेगा और सिंपल डिज़ाइन जैसे मैं बना रही हूँ बिल्कुल वैसा ही बनेगा। तो यहाँ पे रसमलाई फ्लेवर जैसे मैंने कहा आज हम बना रहे हैं, तो अच्छे से हमने क्रीम में जो है थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल दिया था येलो कलर देने के लिए। साथ में मेरे पास रसमलाई थी, उसे मैंने सारा अच्छे से क्रश कर लिया था, जो रसमलाई का मिल्क होता है ना उसी में। आज भी मैंने सोकिंग नहीं करी है, मैंने डायरेक्ट इस तरीके से ही अप्लाई किया है इसे, ताकि अच्छे से जो है सारी चीज़ों को, जो रसमलाई के छोटे छोटे चंक्स है ना वो अच्छे से हम स्प्रेड कर दिए। और यहाँ पर चम्मच की हेल्प से हम इस तरीके से क्रीम के ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर रहे हैं। फिर सेकंड लेयर को रखेंगे, जो प्रोसेस है उसे हम सेम तरीके से रिपीट करेंगे जैसे हमने फर्स्ट लेयर पे किया है। एक्स्ट्रा क्रीम जो भी है साइड से वो निकाल के हम ऊपर लगा देंगे इस तरीके से, जैसे आप देख रहे हो। तो साइड वाले अगर आप लेयरिंग देख रहे हो तो आपको समझ में आ रहा होगा कितने अच्छे से लेयरिंग होती है, चाहे वो छोटा केक हो, चाहे काफ़ी बड़ा केक हो या फिर वन KG का केक हो। तो बस जो प्रोसेस है वो हम सेम तरीके से रिपीट करते जाएंगे। और जब मैं आपको इसकी ओवरऑल लुक दिखाऊंगी ना तो सच में आपको केक बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और ये जो मेरी क्लाइंट थी इसका थ्री थ्री KG का मुझे केक का Order था। इन्होंने मुझे 3KG के केक का Order दिया था, डेढ़ महीने पहले ही इन्होंने मुझे Order दे दिया था। लेकिन इनके घर में कुछ ऐसी प्रॉब्लम हुई है जिसकी वजह से ये फोर्टीज़ डेज़ तक कोई भी अच्छा फंक्शन नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए इन्होंने मुझे कहा कि बस हम छोटा सा सेलिब्रेशन करेंगे तीन जन, यानी कि मतलब जो मेरी क्लाइंट है वो, उनके हस्बैंड और उनका बेबी जो है दो साल का होने वाला है। तो ये लोग बाहर जाके रेस्टोरेंट में थोड़ा सा सेलिब्रेशन कर लेंगे। उसके लिए ही इन्होंने मुझे दो Bento केक्स बोले थे, एक इनको किसी को देना था और एक ये खुद के लिए था। तो इसीलिए सारी चीज़ें हम उसके हिसाब से कर रहे। तो बड़ा केक जो था फिर इन्होंने मुझे cancel कर दिया और कहा हमें इस बार छोटा चाहिए, नेक्स्ट ईयर फिर हम जब थर्ड बर्थडे करेंगे तो फिर हम आपसे लेंगे। और फर्स्ट बर्थडे का भी मैंने इनका केक बनाया था लास्ट ईयर, जिसमें मैंने बेबी का वेट, नाम और ईयर जो था वो कस्टमाइज़ करके लिखा हुआ था बेबी बॉस केक पे। अगर आप में से किसी ने नहीं देखा तो मेरे चैनल पे वीडियो है उस केक की, आप वो जाके बिल्कुल चेकआउट कर सकते हो। तो बिल्कुल लेयरिंग एकदम अच्छे से हमने कर ली है, जैसे हम करते वैसे ही, और साइड पे हम अच्छे से वाइट क्रीम के साथ पूरे केक को कवर करेंगे। और जैसे आप कहते हो कि मैम जो स्टिकर्स है वो उकर मतलब निकल तो नहीं जाते हैं, आ, क्योंकि फ्रिज में रखने से भी निकल जाते हैं, फिर ऐसे ऐसा कभी नहीं होता है। जिन्होंने स्टिकर बेसिस केक बनाए हैं अच्छी क्वालिटी के, आप स्टिकर्स यूज़ करते हो या फिर प्रिंट भी करवाते हो अच्छे पेपर क्वालिटी में, स्टिकर्स कभी भी आपके नहीं नहीं निकलेंगे, कभी भी नहीं। जितने दिन भी आप केक को रखोगे तो ये एकदम टेंशन फ्री हो जाओ। बस आप अच्छे से उसे फिक्स करो। अगर आप पीछे किसी भी सेलो टेप के साथ लगा रहे हो, स्टिक के साथ, तो सेलो टेप को आप अच्छे से लगाओ। ऐसा ना हो कि सेलो टेप आपने अच्छे से नहीं लगाई तो फिर वो स्टिक के साथ निकल सकता है। अदरवाइज़ स्टिकर आपका कभी भी नहीं निकलता। आप आराम से उसे केक पे लगा सकते हो, क्रीम के ऊपर डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो, ना तो वो निकलेंगे ना तो कुछ ख़राब होंगे, कुछ भी नहीं होगा। और यहाँ पे ना हमने साइड पे क्रीम लगाई थी और क्रीम लगाने के बाद ना ग्रीन कलर डायरेक्टली हमने इस तरीके से अप्लाई कर लिया और साइड वाली एजेस को हम क्लीन कर रहे थे। और ये जो केक था ना, ये हाफ़ के जी का केक डिज़ाइन था जो क्लाइंट ने मुझे दिखाया था। तो इस केक के ना साइड्स पे कुछ कुछ डिज़ाइन थे क्रीम के साथ, और ये Bento केक है और Bento केक तो बॉक्स में चला जाता है, तो साइड्स पे डिज़ाइन बनाएंगे भी तो वो डिज़ाइंस आपके ख़राब हो जाएंगे, क्योंकि हम जो पेपर है उसके ऊपर रखते हैं, उसके बाद फिर बॉक्स में रखते हैं। तो मैंने क्लाइंट को कह दिया था कि साइड्स पे जो डिज़ाइन है वो मैं नहीं बना पाऊँगी, जो टॉप पे जो डेकोरेशन है मैं वो बिल्कुल कर दूँगी। तो उन्होंने कह दिया था मुझे कोकोमेलन थीम बस चाहिए, साइड्स पे आप कुछ भी सिंपल भी रख देना, जैसा डिज़ाइन आपका मन करेगा वैसा कर देना, हमें कोई भी दिक्कत नहीं है। बस छोटे से कलरफुल अच्छे वाले कोई भी आप स्प्रिंकल लगा देना, या फिर शुगर बॉल्स जो आती हैं कलरफुल वाली, रेनबो वाली, वो लगा देना, ताकि मतलब बेबी जो है हमारा खुश हो जाए और अट्रैक्टिव लगे केक। बाकी जैसा है अप टू you, जैसा आप चाहोगे वैसा कर देना, लेकिन जो बस थीम बोली हमें वैसा ही चाहिए। तो यहाँ पे अच्छे से हमने पूरे केक को शिफ्ट कर लिया ऊपर बटर पेपर के ऊपर, और इसे स्लोली हम इसे यहाँ पे Bento बॉक्स के ऊपर शिफ्ट कर रहे हैं। इसके कॉर्नर्स को हमने थोड़ा बड़ा रखा है, जहाँ पे हमने केक को अच्छे से शिफ्ट किया है ताकि केक को ईजिली हम पकड़ सके इस तरीके से। आप कॉर्नर्स को थोड़ा सा बड़ा रखोगे ना पेपर के, तो आपको हैंडल करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर भी मेरे पास नॉन एडिबल का काफ़ी अच्छा सा कोकोमेलन का ये स्टिकर है जो हमें फ्रंट पे लगाना था, बड़ा सा, इस तरीके से हमने इसे लगा दिया। अगर आप देख रहे हो इसे अच्छे से मैं फ़िक्स कर रही हूँ और ये केक बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा, ना स्टिकर ख़राब होगा, कुछ भी नहीं होगा। आराम से आप ऐसे केक्स रख सकते हो। और कितना सिंपल लग रहा है। इसके बॉर्डर्स को मैंने जो है हमारा बिल्कुल फिनिश है। लास्ट टाइम पे इस पर हम थोड़े से स्प्रिंकल लगा देंगे और साथ में यहाँ पे हमने हैप्पी बर्थडे हुज़ैफ़ा लिख दिया है, जो बेबी बॉय था उसका नाम था। कुछ इस तरीके से बस सिंपल डेकोरेशन की, क्लाइंट को ऐसा ही चाहिए था। बहुत सिंपल डेकोरेशन है, पूरी केक डेकोरेशन के साथ सेल्फ पिकअप केक था। पूरा जो प्राइस था मैंने ज़्यादा नहीं, सिर्फ 200 चार्ज किया है इसका।
आप अपनी जगह के हिसाब से ज़्यादा कम जैसा है वैसा चार्ज कर सकते हो। बाकी I hope कि आज की केक वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा। ढेर सारे कमेंट्स और ऐसे ही मोटिवेट करते जाइएगा जैसे आप हमेशा करते हो। आपसे मोटिवेशन से बहुत हिम्मत मिलती है। Thanks for watching.